नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं the news now के साथ। कोविड 19 के आंकड़ों में वृद्धि ना हो और इसके साथ साथ ही इसे रोका जा सके, इसके लिए ही लॉकडाउन की घोषणा की गई थी। इस बार लॉकडाउन 3.0 चल रहा है, जिसकी अवधि 17 मई तक है। इसी दौरान बात की जाए तो सरकार और प्रशासन की तरफ से कई ज़रूरी और एहतियातन कदम भी उठाए जा रहे हैं। इसी संदर्भ में Poonch में Department of Agriculture द्वारा भी किसानों के बीच में seeds और बाकी उपकरणों को बांटा गया। साथ ही साथ इस मौके पर किसानों ने बताया कि लगातार सरकार और प्रशासन की तरफ से उन्हें मदद पहुंचाई जा रही है और इस बार भी seeds और बाकी सामान समय पर पहुंचा दिया गया है, जिससे कि ये अपनी सब्जियां या अन्य खेती को आराम से कर पाएंगे। इससे कहीं ना कहीं इन्हें इनकी आर्थिक स्थिति को भी सुधारने में मदद मिलेगी। तो आप जुड़े रहें न्यूज़ नाउ के साथ बाकी अपडेट्स के लिए।
ये कोई 5-6 साल से हमें सब्जी काश्तकारी कर रहे हैं। इस साल हमने सोचा था कि शायद लॉकडाउन है, बीमारी की वजह से, लॉकडाउन की वजह से हमें कुछ सब्ज़ी या बीज वगैरह ना मिले, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ये Agriculture डिपार्टमेंट वाले ने बीज शीज दिया, हमें मौके पर आते रहे, बार बार लॉकडाउन के बीच भी इधर चक्कर लगाते रहे बीज, और हमें बताते रहे कैसे करना है, कैसे नहीं करना। हमने सब ये बीज ही उगा के ये पॉली हाउस लगाया, इसके अंदर बीज लगा के हमने ट्रांसफ़र किया इधर। अब अच्छी सब्ज़ी हमारी चल रही है। सरकार की तरफ से भी अच्छा ही हुआ, जो अच्छा कर रहे हैं वो उनका धन्यवाद करते हैं हम कि जो यहाँ टाइम टाइमली बीज हमें पहुँचते रहे, हम वक्त पर इस सब्ज़ी को लगा रहे हैं और अच्छी सब्ज़ी तैयार की है हमने।
इस जो लॉकडाउन था, इसकी खेती बाड़ी पर हमें कोई जो फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि पहले जो हमने सब्ज़ी लगाई हुई थी वो वो तो हमने मार्केट में बेच दी है। उसके बाद जो ये सब्ज़ी लगाई है, इसमें डिपार्टमेंट हमारे साथ बहुत तआवुन देता रहा, आता रहा डिपार्टमेंट के जो फील्ड वर्क।